जय श्री कृष्ण एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, एकदम फर्स्ट क्लास, और आपकी प्रिपरेशन जनवरी 25 के लिए अच्छी चल रही होगी। दोस्तों अब आपके पास ऑलमोस्ट तीन महीने का टाइम है, इनफैक्ट तीन महीने का भी नहीं है। तो जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ that is twelfth of October, बस जनवरी ट्वेल्थ से आपके एग्जाम स्टार्ट है, राइट? ठीक है, तो इनफैक्ट तीन महीने का टाइम भी नहीं है, लेकिन एक चीज़ जो आपको अपने दिमाग में लेके चलनी है कि जितना मर्जी टाइम बचा है, तीन महीने नहीं है, लेट्स से एट्टी डेज बचे हैं, सेवेंटी फाइव मान लेते हैं, चलो सेवेंटी फाइव डेज आपके पास जो इफेक्टिवली है, कुछ भी हो जाए मेरे को जनवरी ट्वेंटी फाइव क्लियर करना ही करना है। तो इस वीडियो को मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, लेकिन जब आप वीडियो को देख रहे हैं तो एक बात पहले से ही अपने अंदर बिल्कुल इनबिल्ट कर लो कि भाई अब सेवेंटी फाइव एट्टी डेज में मुझे कुछ भी करके जनवरी two thousand twenty five exam clear करना है, करना है। और बस उसी गोल को अचीव करने के लिए मैं आपकी थोड़ी सी हेल्प करने के लिए आया हूँ कि अगले तीन महीने में, तीन महीने नहीं, एट्टी डेज, एट्टी फाइव डेज हमको किस तरीके से प्लान करना है। सिलेबस हो गया है, नहीं हुआ है, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। रिविजन्स किस तरीके से करनी है, मैं आपको बता रहा हूँ, मैक्सिमम मेजॉरिटी बच्चे जिनके एग्जाम्स क्लियर नहीं होते हैं ना, उनसे बात करो आप, उनसे पूछो, वो आपको यही बताएंगे कि भाई रिविजन्स नहीं हुई थी, सिलेबस कंप्लीट करने के चक्कर में रिवीजन नहीं कर पाए, स्टडी मैट का ही क्वेश्चन था लेकिन सॉल्व नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि स्टडी मैट एक ही बार करी, राइट। तो किस तरीके से हम, हमें वो वाली मिस्टेक्स अवॉइड करनी है, किस तरीके से हमको प्रिपरेशन करनी है कि जनवरी 25 क्लियर करना ही है भाई, हर हालत में क्लियर करना है, करना ही है। तो देखो सबसे पहले बात करते हैं सिलेबस कंप्लीशन की। सिलेबस कंप्लीशन की जब मैं बात कर रहा हूँ तो मैं बात कर रहा हूँ स्टडी मैट की, कि भाई जो हमारा स्टडी मैट है वो स्टडी मैट हमारा पूरा कवर हो गया। मैं पी वाई क्यू की बात नहीं कर रहा, मैं आर टी बी की बात नहीं कर रहा, मैं एम टी बी की बात नहीं कर रहा, मैं कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ स्टडी मैट की। जैसे फॉर एग्जांपल जो मेरे सब्जेक्ट्स हैं अकाउंट्स एंड इकोनॉमिक्स, तो अकाउंट्स के स्टडी मैट के क्वेश्चंस पूरे कंप्लीट हो गए हैं सारे चैप्टर्स के। इकोनॉमिक्स हमने सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लिए हैं, सारे कॉन्सेप्ट्स हमने कवर कर लिए हैं, माइक्रो मैक्रो दोनों के। हमें कोशिश करनी है कि हमारा सिलेबस थर्टीएथ नवंबर तक कंप्लीट हो जाए। हो सकता है कि थर्टीएथ नवंबर तक ना हो, कोशिश करनी है कि 80-90% तो कंप्लीट हो ही जाए। अभी भी हमारे पास सिलेबस कंप्लीट करने के लिए एटलीस्ट 45 डेज का टाइम है, which is good enough time, right. तो let's say sir, let's say November thirtieth तक हमें कोशिश करनी है, 80-90% कंप्लीट होता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे देख लेंगे। किस तरीके से सिलेबस कंप्लीट करना है तो बहुत सिंपल सी बात है कि भाई जो बच्चा कोर्स में है, जैसे मान लो जो बच्चे मेरे कोर्स में है तो थर्टीएथ नवंबर से पहले हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा बहुत अच्छे से। लेकिन जो बच्चे यूट्यूब से पढ़ रहे हैं वो उनको किस तरीके से कंप्लीट करना है, अब मैं आपको बेटा एक बहुत ही सिंपल स्ट्रैटेजी बताता हूँ। यूट्यूब पे बहुत कंटेंट है, दुनिया भर का कंटेंट है, एक चैप्टर की मल्टीपल वीडियोस है सर, डिटेल्ड वीडियोस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो है, वन शॉट वीडियो है। इस टाइम पे कौन सी वीडियो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे सही है? मैंने आपके लिए क्या करा है, जनवरी 25 के लिए एक डेडिकेटेडली मैंने प्लेलिस्ट बना दी है।
कि भाई और इस टाइम पे आपको और कोई प्लेलिस्ट रेफर करनी ही नहीं है। कोई प्लेलिस्ट आप पहले से रेफर कर रहे हो दैट्स ओके, लेकिन इस टाइम पे ये प्लेलिस्ट रेफर करो, ये चैप्टर देखो, आपका कवर हो जाएगा, राइट। क्योंकि भाई हमारे पास टाइम उतना नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यूट्यूब प्लेलिस्ट की बात करता हूँ तो जैसे आप मेरे चैनल पे जाओगे, हाँ जी, होम पे ही आपको एक CA Foundation का टैब दिख जाता है। वहाँ पे, यहाँ पे मैंने आपके लिए ये दो प्लेलिस्ट डिजाइन कर दी है। ये है आपकी CA Foundation अकाउंट्स, हाँ जी, जनवरी 2025 जो लिखा हुआ होगा। इसमें है क्या, अकाउंट्स के, हाँ जी, सारे चैप्टर्स के वन शॉट। और दोस्तों जब मैं वन शॉट की बात कर रहा हूँ, आप जाके देखो तीन तीन चार चार घंटे के वन शॉट्स हैं। मतलब ऐसा है कि जिससे आपके सारे कॉन्सेप्ट्स वहां पे कवर हो जाते हैं, right. Sir detailed one shot है, हाँ जी बिल्कुल सही। आपको पता है कि सारे चैप्टर्स, हाँ जी, उनकी डिटेल्ड वीडियोस भी इस प्लेलिस्ट में कवर्ड है। काफ़ी बच्चे इसको फॉलो कर रहे हैं, हाँ जी। लेकिन लेट्स से इस टाइम पे, हाँ जी, आपको कोई चैप्टर फटाफट कवर करना है जो आपने पहले कवर नहीं कर रखा है, यस नो। लेट्स एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, आपको बीआरएस कवर करना है, ज़्यादा मुश्किल चैप्टर है नहीं, हाँ जी बिल्कुल सही। बीआरएस तीन घंटे में यहाँ पे आपका कवर, रेक्टिफिकेशन तीन चार घंटे में, इन्वेंटरी तीन चार घंटे में, फाइनल अकाउंट्स में मान लो आपको जीएसटी समझना है, जीएसटी के वीडियो इसमें है, एनपीओ है, हाँ जी, सब कुछ इसमें आपको जो न्यू चैप्टर्स हैं सर, न्यू चैप्टर्स हैं, हाँ जी, सबसे बढ़िया छोटे छोटे चैप्टर्स की बात कर लो sir, bonus, right issue, issue of preference, redemption of preference, redemption of debentures, सब इसमें कवर्ड है। उन्हीं उसी वीडियो से हो जाएगा, मैं आपको गारंटी देता हूँ। अच्छा ठीक है, फिर बात करते हैं इकोनॉमिक्स की। सर इकोनॉमिक्स में जो आपके न्यू मैक्रो इकोनॉमिक्स है सारे के सारे कवर्ड है, राइट। इसके बाद न्यू कंटेंट भी आने वाला है इकोनॉमिक्स का, तो स्पेशली, हाँ जी, एक प्रॉपर वीडियो आएगी जिसमें पूरा माइक्रो, पूरा मैक्रो, वो सब आएगा, उसको बाद की बात है सर, वो दिसंबर जनवरी की बात है। अभी के लिए नवंबर तक हमको जो सिलेबस कंप्लीट करना है, मेरे हिसाब से अगर आपको कोई चैप्टर भी कवर करना है तो आप यहाँ से बहुत ही परफेक्ट तरीके से कंप्लीट कर सकते हो। ये ये वीडियोस देखी, स्टडी मैट के क्वेश्चन जिसमें कवर्ड है, कवर्ड है, स्टडी मैट के क्वेश्चंस करें, बात खत्म हो गई। लेकिन वापस आते हैं सर यहाँ पे कि हमें कोशिश क्या करनी है, थर्टीएथ नवंबर तक अपने स्टडी मैट कवर करने की कोशिश करनी है। Same with the mathematics and same with the law as well. इस तरीके से इसको डिजाइन करना है कि भाई नवंबर थर्टीएथ तक हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाए, एटलीस्ट 85-90% हो जाए, इफ नॉट 100%। कोशिश 100% की होगी, लेकिन 85-90 हो रहा है, गुड इनफ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, राइट। ऊपर नीचे 5-10 दिन हो जाएंगे, इट्स ओके, लेकिन वो सोचना नहीं है, कंप्लीट थर्टीएथ नवंबर से पहले कर लेंगे, बाय थर्टीएथ नवंबर, ठीक है सर, ठीक है, मान लेते हैं थर्टीएथ नवंबर तक कर लिया। इसके बाद क्या, अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट डेज। सिलेबस कंप्लीट करने के बाद ही तैयारी सर क्या है, उसको चाहिए बूस्टर। इसके बाद आती है रिविजन्स। जैसे मैंने आपको बोला कि सबसे ज़्यादा जो बच्चे क्लियर नहीं कर पाते वो उसका रीज़न यही होता है कि रिविजन्स नहीं हुई है, क्योंकि सिलेबस कंप्लीट करना तो क्या हो गया कि कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए, रिटेन नहीं होते हैं।
एक बार स्टडी मैट के क्वेश्चंस करने से वो आप एग्जाम में नहीं कर पाएंगे, मैं आपको बता रहा हूँ। आपको भी पता है कि अगर मैंने एक बार किसी चैप्टर का क्वेश्चन कर लिया तो वो गारंटी नहीं है कि एग्जाम में हो जाएगा, एटलीस्ट एक दो बार उसको दोबारा देखना ही पड़ेगा, देखना ही पड़ेगा। तो इसका इसका मतलब अब आते हैं सर किस पे, रिवीजन पे। रिवीजन पे अब सुनो मेरी बात ध्यान से। रिवीजन बहुत ही सोच समझ के मैंने एक रियलिस्टिक टारगेट, रियलिस्टिक प्लान बनाया, कुछ हवा में नहीं कि इस हफ्ते ये कर देंगे, इस हफ्ते ये कर देंगे, नहीं नहीं, आराम से। सर मेरे पास दिसंबर के दिन है, तीस दिन मैंने मान के चले, ठीक है, कि भाई तीस दिन निकालने की कोशिश करेंगे। मुझे पता है कि सर थोड़े बहुत दो चार दिन ऊपर नीचे हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन थर्टी डेज में क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले मैंने क्या सोचा है कि सर इन थर्टी डेज को पहले तो दो पार्ट में डिवाइड करो, फिफ्टीन डेज फिफ्टीन डेज, ठीक है। फिफ्टीन फिफ्टीन डेज में दो दो सब्जेक्ट उठाओ, क्योंकि अब यहाँ पे हमको करनी है सर जो हमारी ये रिवीजन है that has to be very comprehensive, कि ये बढ़िया वाली रिवीजन होनी चाहिए। सिलेबस कंप्लीट कर लिया, एक बढ़िया रिवीजन जो मुझे दिसंबर में निपटानी है, ठीक है। कैसे कर सकते हैं, आपको दो सब्जेक्ट का बंडल बनाना है। अब वो दो सब्जेक्ट कोई भी हो सकते हैं, एक प्रैक्टिकल एक theory would be good. Accounts economics हो गया, अकाउंट्स लॉ हो गया, अकाउंट्स और लॉ दोनों बहुत भारी हो जाएंगे, अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स आई थिंक ठीक है, ठीक है, मैथ्स एंड लॉ हो गया, हाँ जी बिल्कुल सही। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो कि कौन सा सब्जेक्ट आपका बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो एक स्ट्रॉन्ग एक नॉट सो स्ट्रॉन्ग है ना, ऐसा इस तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। मान लो अकाउंट्स इको है, अब किस तरीके से करना है मेरी बात सुनेंगे। अब ये पंद्रह दिन आपके पास, दिन को दो पार्ट में डिवाइड किया, लेट्स से दस घंटे का स्टडी है, मान के चलो कि दस घंटे आपको निकालना ही है, एटलीस्ट दस घंटे प्रोडक्टिव। कुछ बच्चे होते हैं जिनको लगता है कि मैं चौदह घंटे बैठा हूं बुक लेके, नहीं, प्रोडक्टिव दस घंटे बहुत है। पाँच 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 छः घंटे का आपने एक एक स्लॉट स्लॉट ले लिया अकाउंट्स का, इको का, ठीक है। अब क्या करना है, सबसे पहले तो आप अपने चैप्टर्स को देखो कि सर कितने चैप्टर्स हैं, हम्म, है ना। आपने चैप्टर्स देखा जो आपको रिवाइज करना है। मान लो सर आपको रिवाइज रिवीजन शुरू करनी है रेक्टिफिकेशन से, चैप्टर नंबर टू में जर्नल लेजर ट्रायल बैलेंस, ठीक है, थोड़ा बहुत ऊपर ऊपर से देखा, इनको इतना टाइम देने की जरूरत नहीं है। शुरू किया रेक्टिफिकेशन से, B R S, B O E, depreciation, inventory, final accounts, N P O, incomplete records, partnership, company. अब यहाँ पे आपको अपने दिन डिवाइड करने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कई बार क्या होता है, हम एक चैप्टर को इतना टाइम दे देते हैं, बाकियों के लिए टाइम नहीं मिलता। हाई वेटेज चैप्टर्स को पहले उठाओ। सर हाई वेटेज आपको पता ही है, वेटेज तो पता ही है ना, मैं डाल भी रखी है Telegram पे, दोबारा डाल दूंगा। कंपनी अकाउंट्स उसको उठाओ, राइट। फिर उठाओ फाइनल अकाउंट्स को, फाइनल अकाउंट्स के बाद एनपीओ, इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स। ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स और हाई वेटेज चैप्टर्स हैं। पार्टनरशिप, हाँ जी पार्टनरशिप बहुत आसान है, मैं आपको बता रहा हूँ, क्वेश्चन कभी उसका मुश्किल नहीं आता। डिसोल्यूशन बहुत ईजी आ रहा है, राइट, ठीक है, पिछले दो अटेम्प्ट से, ठीक है। पार्टनरशिप उठा ली, अगर आपको लगता है कि पार्टनरशिप बहुत बड़ी है, कोई बात नहीं, उसको बाद में कर लेना। शेयर्स, डिबेंचर्स ईजी चैप्टर्स हैं, हाँ इनको करो, right. Final accounts, NPO, incomplete records, यही तीन मिला के बीस नंबर के कम से कम बनते हैं, इनको उठाओ, राइट। उसके बाद आपने उठाया सर, मान लो उसके बाद आपका आते हैं वो पहले वो chapters, rectification, B R S, B O E, डेप्रिसिएशन, ये मिलके ट्वेंटी मार्क्स का बन जाता है, इनको उठा लिया। तो दिन डिवाइड करो कि पंद्रह दिन में किस तरीके से करना है। बहुत सारे चैप्टर्स हैं जो आपके तीन चार तीन चार घंटे में खत्म होने वाले हैं। कंपनी अकाउंट्स को दो तीन दिन दे दिए चलेगा, लेकिन ये आपको खुद से डिवाइड करना होगा कि कौन सा चैप्टर आपका स्ट्रांग है, कौन सा चैप्टर स्ट्रांग नहीं है। अब बात समझ लो, ये सुनो, यहाँ पे करना क्या है, अब करना यहाँ पे क्या है, किस तरीके से करना है, स्टडी मैट ही उठानी है। मैं बार बार बोल रहा हूं, मैं अभी P Y Q R T P पे जा ही नहीं रहा, मैं दिसंबर में भी नहीं जाऊंगा। आपने अभी एक सिलेबस कंप्लीट किया किया सर नवंबर थर्टी तक कोशिश करेंगे कंप्लीट करने की, ठीक है, थर्टी नवंबर तक आपने कंप्लीट क्या किया स्टडी मैट, दोबारा स्टडी मैट ही उठानी है। मैं आपको बता रहा हूं, स्टडी मैट हो गई, पास हो गए, ये पक्का है कि अगर हमने स्टडी मैट ढंग से कर ली है तो मतलब पास तो हो ही गए हैं भाई। हम यहां वहां घूम रहे हैं सर ये क्वेश्चन वो फलाना डिंगाना, अरे आप पेपर उठा के तो देखो भाई, मेजॉरिटी पेपर तो स्टडी मैट का ही आ रहा है। स्टडी मैट हो गई तो सब कुछ हो गया, मान के चलो। अभी आप अभी आप बाकी रेफरेंस बुक फलाना डिंगाना आरटीपी पीवाईक्यू सब छोड़ दो, स्टडी मैट उठा ली, ठीक है। अब उसी के चैप्टर्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपने मार्क कर रखे होंगे उनको करना है, बाकियों को देख के आगे बढ़ना है। चैप्टर में दस क्वेश्चन है, चार पांच करे, चार पांच देके आगे बढ़ गए। अब कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो बोलेंगे सर हमको पता ही नहीं है कौन से क्वेश्चंस करने हैं, तो दिक्कत है ये, ऐसा होना नहीं चाहिए। आपने क्वेश्चन, आप जब एक चैप्टर कर रहे होते हो, आप क्वेश्चन कर रहे होते हो तो क्वेश्चन मार्क करना होता है कि हाँ सर इस क्वेश्चन में दिक्कत है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो टीचर आपको पढ़ा रहे हैं वो बोलेंगे भी सही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। लेट्स से हाँ जी आपने मार्क नहीं कर रखे, मेरे को थोड़ा टाइम दो, ठीक है, मैं आपको स्टडी मैट के एक लिस्ट बना के दे दूंगा कि यार ये वाले क्वेश्चंस तो आपको दिसंबर में प्रैक्टिस करने ही करने हैं। टाइम टेकिंग प्रोसेस है तो मुझे एक हफ्ते या दस दिन का टाइम दो। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको मिलेगा नीचे, वो ज्वाइन कर लेना। वहां पे मैं एक आपको एक्सेल या पीडीएफ में आपको दे दूंगा कि चैप्टर वाइज कि इसमें ये वाला क्वेश्चन तो करके जाना, ये वाला क्वेश्चन करके जाना। तो हर चैप्टर के कुछ चार पाँच पाँच छः क्वेश्चन मैं आपको वहां पे दे दूंगा कि भाई जब आप रिवीजन कर रहे हो दिसंबर में, हाँ जी, तो तब तक कर लेना। तो मैं आपको ये अक्टूबर में दे दूंगा, अक्टूबर के एंड तक आपको बना के दे दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा, ठीक है। तो ये आपका अकाउंट्स का हो गया। क्या करा है, स्टडी मैट करिए। स्टडी मैट के क्वेश्चंस हाँ जी सारे नहीं करने हैं यहाँ पे, सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। जब आपने सिलेबस कंप्लीट किया तो सारे करे थे, कुछ क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं जो ओरली हो गए, कैलकुलेटर पे किया फटाफट से आगे बढ़ गए, हाँ जी। कॉन्सेप्ट रिवाइज किया, नोट्स आपके पास अगर है, कॉन्सेप्ट रिवाइज किया, क्वेश्चंस करे, आगे बढ़ गए। आपको इस तरीके से अकाउंट्स निपटानी है। Same with the economics as well. Economics में अब इंपॉर्टेंट क्या है, सिर्फ कॉन्सेप्ट्स। एमसीक्यू के पीछे इतना मत भागा करो, सेम एमसीक्यू पेपर में कभी भी नहीं आते हैं, बहुत ही कम आते हैं, रेयर आते हैं। एमसीक्यूज भी कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए होते हैं। कुछ बच्चे कॉन्सेप्ट को छोड़ के लगे पड़े हैं एमसीक्यू प्रैक्टिस करने में, भोलू, <laughs> ठीक है, ऐसे नहीं होता है, राइट सर। कॉन्सेप्ट से फोकस करना है। अब कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है, नोट्स। अब देखो ध्यान से, इको में अगर आपके पास नोट्स नहीं है कोई बात नहीं, जो मैंने आपको ये वन शॉट की प्लेलिस्ट दे रखी है, प्लस दिसंबर में हाँ जी और भी कंटेंट आएगा इकोनॉमिक्स का, ठीक है, माइक्रो की भी आपको मैं दूंगा अलग से वन शॉट्स इस बार, इसमें सारे मैक्रो के वन शॉट्स है प्लस माइक्रो के भी डाल रखे हैं, ठीक है। आप क्या करो, आराम से, आपको लगता है चीज़ें याद नहीं होती है, आराम से आपने ईयरफोन हेडफोन लगाए, यस, वन शॉट को चलाया वन पॉइंट टू फाइव एक्स पे, स्टडी मैट उठा लो, क्योंकि कवर तो स्टडी मैट ही है, जो हम नोट्स बनाते भी है उसमें स्टडी मैट ही होता है, ठीक है। स्टडी मैट उठाया, हाँ जी, बस मार्क कर लिया, उसी को बार बार रिवाइज किया। अगर इको आपसे याद नहीं हो रही है, बार बार सुनो, बार बार सुनो, बार बार सुनो, बार बार उसको पढ़ो, हो जाएगी याद। कॉन्सेप्ट क्लियर है तो कुछ चीज़ें जो याद करने वाली है वो भी हो जाएंगी। माइक्रो में कॉन्सेप्ट है मेजरली, बार बार पढ़ेंगे हो जाएगा, हाँ जी हो जाएगा। वन शॉट देखो, वन शॉट देखो। अगेन इंपॉर्टेंट ये है कि डिवाइड कर देना टाइम को। यहाँ पे आपको क्या करना है, इको में स्टडी मैट पढ़ लिया, अगर आपके पास नोट्स है तो नोट्स पढ़ लिए, प्लस स्टडी मैट के एमसीक्यूज, सिर्फ स्टडी मैट के एमसीक्यूज अभी के लिए सिर्फ स्टडी मैट के एमसीक्यूज कर लो, बात समझ रहे हो। तो यहाँ पे आपका अकाउंट्स इको पंद्रह दिन में निपट जाएगा अच्छे से। ये इस तरीके से प्लान करके चलना। मैं ये पहले बता रहा हूँ, ये चीज़ें आपने कर ली तो समझो हो गया जनवरी ट्वेंटी फाइव। कुछ चीज़ें अगर आपने अभी से ढंग से प्लान कर ली जो आगे का टाइम आने वाला है, समझो हो गया। सेम आपको मैथ्स और लॉ के साथ भी करना है कि सर अगर हमारा लॉ है, हाँ जी, राइटिंग प्रैक्टिस तो डेली का करो, इन पंद्रह दिन में डेली लॉ की राइटिंग प्रैक्टिस करो, चीज़ें याद करने की कोशिश करो, मैथ्स की प्रैक्टिस करो, होगा, हाँ जी होगा, क्यों नहीं होगा। बाकी मैथ्स और लॉ के टीचर्स आपको प्रॉपरली गाइड करेंगे। हाँ जी, दिसंबर हो जाएगा। हाँ, जब दिसंबर में आपकी रिवीजन होगी बहुत कॉन्फिडेंस आएगा। अब आते हैं सर जनवरी पे। जनवरी में अब दस दिन का टाइम है, दस दिन का भी नहीं बोलूंगा मैं, इनफैक्ट दस दिन भी क्यों ही बोल रहा हूँ, क्योंकि सर दस दिन भी ज़्यादा हो जाएंगे। मान लो आठ दिन का टाइम है, नौ दिन का टाइम है, जो भी है। इसमें अब आपको क्या करना है, यस, एक तो थोड़े से स्टडी आवर्स आपके इंक्रीज होंगे, दस से बारह पे आओगे, जो भी है। <coughs> यहाँ पे आपको क्या उठाना है, जो आपके इंपॉर्टेंट P Y Q, R T P, ये सब क्वेश्चन हैं, ये टाइम है वो करने का कि सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाँ जी, P Y Q, R T P के वो करेंगे, वो करेंगे। मज़े की बात क्या है, मज़े की बात ये है कि जो मैंने यहाँ पे प्लेलिस्ट दी है, जैसे इकोनॉमिक्स है, हाँ, अकाउंट्स है, इसमें मैंने आपको पी वाई क्यू इंपॉर्टेंट करवा रखे हैं। क्या सही प्लेलिस्ट मैंने ये आपको दी है, मैं आपको बता रहा हूँ, इसी में सब कुछ कवर्ड है, ठीक है। तो पी वाई क्यू वगैरह, हाँ जी, पी वाई क्यू वगैरह अगर आपके पास नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, मैं पी वाई क्यू का भी एक फोल्डर बना के, आर टी पी का फोल्डर बना के भी सर डाल दूंगा, डाल दूंगा, वेबसाइट पर डाल दूंगा, टेलीग्राम पे शेयर करना वो काफ़ी बड़ा साइज हो जाएगा, तो वेबसाइट पर डाल दूंगा, वेबसाइट पर डाल दूंगा, वेबसाइट में फ्री मटेरियल पे, ठीक है, हाँ जी, जब डालूंगा तो टेलीग्राम पे बता दूंगा, राइट। तो वहां से आप डाउनलोड करके क्वेश्चंस देख सकते हो। बहुत सारे क्वेश्चंस, मजे की बात है कि स्टडी मैट के सेम क्वेश्चंस होते हैं, अगर आपने देखे हो तो majority same type of questions होते हैं, जो अलग होते हैं वो मैंने यूट्यूब पे करवा रखे हैं, ठीक है। उनका भी पीडीएफ अगर होगा तो मैं शेयर कर दूंगा आपको टेलीग्राम पे। यहां पे आपको वो करना है, आप बात समझ रहे हो। उसके बाद जब एग्जाम स्टार्ट होंगे तब तो फिर आपको पता ही है कि भाई डेढ़ दिन में ये एक चीज सोच के चलो। जैसे मैंने आपको क्या किया, फिल्टर आउट किया, यहां हमने पूरा सिलेबस रिवाइज किया, यहां पे कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी, हाँ या ना, राइट। अब जो कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए उसमें से भी एक आधा क्वेश्चन ऐसा होगा जो दिक्कत कर रहा होगा, तो जो डेढ़ दिन का टाइम है ना, उस डेढ़ दिन को ध्यान में लेके चलो कि उन डेढ़ दिन में हमें क्या करना है, जो क्वेश्चंस कर चुका हूँ उनको फटाफट से देखना है। स्टडी मैट के क्वेश्चंस को देख लिया, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू उसको देख लिया, जो क्वेश्चन नहीं बना था उसको ध्यान से देख लिया। इस तरीके से प्लानिंग करके चलना है। होगा क्यों नहीं होगा भाई, पहले तो थोड़ा सा सेल्फ बिलीफ लेकर आओ। अभी तक जितना किया कोई बात नहीं, घबराना नहीं है, राइट। कम हुआ है प्रिपरेशन, इट्स ओके, टाइम है हमारे पास अभी 80 दिन का, 75 डेज का टाइम है, करेंगे क्यों नहीं करेंगे। ये सुनो, मेहनत करेंगे, जनवरी 25 क्लियर करेंगे। अपने मन के अंदर लेकर ही नहीं आना कि नहीं हुआ तो क्या होगा, अरे क्यों नहीं होगा, आराम से प्रिपरेशन करेंगे। ये सुनो, रिजल्ट परसेंटेज जितना मर्जी है, जानबूझ के वो किसी को फेल नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो आराम से प्रिपरेशन करो, प्लानिंग के साथ प्रिपरेशन करो और कंसिस्टेंसी मेंटेन करो। अगले 75 डेज अगर आपने ढंग से पढ़ लिया तो हो जाएगा, ठीक है। बाकी एक चीज़ और, यस, इन केस अगर किसी को यूट्यूब से नहीं पढ़ना है तो दोस्तों अब आज के दिन ट्वेल्थ अक्टूबर को, यस सर, दशहरा है, तो जो मेरा अकाउंट्स इको का कंबाइंड कोर्स है, हाँ, आज उसका सबसे लोवेस्ट प्राइस चल रहा है। आई थिंक इतना प्राइस मैंने कभी किया ही नहीं है। तो थ्री फोर डबल नाइन में जो है आपका दोनों मिल रहा है आपको अकाउंट्स इको, यस सर। तो इसमें बेसिकली होगा ये कि ऑब्वियसली आपको एक स्ट्रक्चर्ड वे में आपको सारे चैप्टर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, है ना। जो हमारी लाइव क्लास चल रही है उसके रिकॉर्डिंग्स आपको साथ साथ मिलती रहेगी। प्लस सर इसमें टेस्ट भी होंगे, टेस्ट भी होंगे, प्लस इसी प्लेलिस्ट में आपके दिसंबर में रिविजन्स भी होंगी, मतलब वो एप्लीकेशन पे, यूट्यूब पे जो होती है वो तो होती है, इस एप्लीकेशन पे रिविजन्स होंगी, हाँ जी, वन शॉट्स वगैरह इसमें भी होते हैं। प्लस इसमें आपको टेस्ट वगैरह, कोई चैप्टर मान लो आपको सर डिटेल में पढ़ना है कि यार मेरे को इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स या फिर शेयर्स का चैप्टर, कंपनी अकाउंट्स, हाँ जी, जैसे अभी अकाउंट्स की अगर मैं बात करता हूँ, हाँ जी, तो हमारा इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स चल रहा है, ठीक है। तो इसके बाद पार्टनरशिप एंड कंपनी है, तो पार्टनरशिप एंड कंपनी आपको लाइव पढ़ना है लेट्स से, हाँ जी, क्योंकि ये दोनों मिला के ही आपका अराउंड थर्टी मार्क्स में आ जाता है, ठीक है। इकोनॉमिक्स में अभी चैप्टर सिक्स कंप्लीट हो रहा है, तो चैप्टर सेवन एट नाइन आपको लाइव पढ़ना है, जैसे भी है आपकी मर्जी है, तो आप एनरोल कर सकते हो वेबसाइट से, एप्लीकेशन से, सारे इंस्ट्रक्शंस आपको मिल जाएंगे कमेंट सेक्शन में। मैं प्रमोशन करने के लिए नहीं आया था, राइट, मेन मैं ये आपको यही बताने के लिए आया था। हाँ, इन केस किसी को ज्वाइन करना है आप कर सकते हो, ये आपको पता ही है। तो वेबसाइट्स आप सबको पता है, वेबसाइट आपको पता होनी चाहिए, ये उल्टा हो गया, हम्म, तो वेबसाइट है सर, वेबसाइट का लिंक भी आपको मिल जाएगा नीचे कमेंट सेक्शन में, cahardikmanchanda.com। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कोर्स भी है। तो दूसरी बात ये, यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपके लिए फ्री रिसोर्सेज है, जिसमें अभी नेक्स्ट वीक से कंटेंट डलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे P Y Q R T P का फोल्डर लग, लग जाएगा। देन मैंने आपको बोला कि स्टडी मैट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट वो मैं यहाँ पे डाल दूंगा, तो वो आप यहाँ से देख सकते हो, बिल्कुल देख सकते हो। तो टेलीग्राम ग्रुप और ये प्लेलिस्ट आप इसको आराम से एक बार देख लेना। बाकी हम्म, कुछ दिक्कत है, कुछ परेशानी है, आप कॉमेंट सेक्शन में मेंशन करो, आपको उसका रिप्लाई मिलेगा, गारंटीड मिलेगा।
यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में। इनकेस अगर आपको लगता है कि ये डिस्कशन जो हमारी हुई है इससे आपको एक प्लान समझ में आ गया है कि हाँ सर नेक्स्ट 75 डेज में क्या करना है, मेक श्योर आप वीडियो को लाइक कर रहे हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर रहे हैं, मुझे कमेंट करके बता रहे हैं। मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी। आपको पता है कि हर बार की तरह, अ, रिविजन्स तो होंगी, हाँ जी होंगी, बहुत धमाकेदार रिविजन्स होंगी, उसकी अनाउंसमेंट हो जाएगी आपके कुछ दिनों में। तो अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करते रहें, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेने का, जो होगा वो सब बढ़िया होगा, right. Bye everybody, bye bye, take care.